रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाई पर वचन न जाई। दरअसल Ayodhya के आसपास के 100 से ज्यादा Raghuwanshi राजपूतों ने आज से 500 साल पहले एक प्रण लिया था। प्रण ये था कि जब तक भगवान राम एक बार फिर से अपने घर में विराजमान नहीं हो जाते हैं, अब उस घर में प्रवेश नहीं करते हैं, तब तक यहाँ के जो क्षत्रिय हैं, खासतौर पर जो Raghuwanshi rajput हैं, वो ना तो सर पर पगड़ी धारण करेंगे, ना ही छाता लगाएंगे, ना जूता पहनेंगे। देखा जाए तो 500 सालों का वक्त गुजर चुका है, हालांकि वो शुभ घड़ी अब बिल्कुल करीब है। और वैसे में जो तमाम यहाँ के Raghuwanshi rajput हैं, जिनको sooryavanshi rajput भी कहा जाता है, वो अब अपने प्रण को तोड़ने वाले हैं और इसके लिए बाकायदा Ayodhya के सूर्यकुंड में पगड़ी पूजन कार्यक्रम को रखा गया है। और जो आसपास के जो तमाम क्षत्रिय हैं यहाँ पर, वो यहाँ पर पहुंचे हैं। कुछ लोगों से बातचीत भी करेंगे और समझेंगे कि आखिर उन्हें अब कैसा एहसास हो रहा है, क्योंकि देखा जाए तो जो इनके पूर्वजों ने जो प्रण लिया था वो प्रण अब खत्म होने वाला है। आ, आप किस गांव के रहने वाले हैं और परिचय अपना बताइए पहले।
भैया हमारा गांव है सरायरासी।
सराय राशि के रहने वाले।
हाँ जी जी, और हम लोग सूर्यवंश क्षत्रिय हैं। 115 गांव सूर्यवंशियों का है Ayodhya में, और बस्ती मिला करके 115 गांव है सूर्यवंश। हाँ
ये पूरी कहानी तो हम लोग जानते हैं और चूंकि इससे पहले भी आपके गांव में हम, हम लोग आ चुके हैं। आ, जो ठाकुर गजराज सिंह ने जो लड़ाई लड़ी, हालांकि वो उसमें सफल नहीं हो पाए, लेकिन जो उन्होंने प्रण लिया था तो उस प्रण को किस तरीके से आपके पूर्वजों ने, और देखा जाए तो 10 से 12वीं पीढ़ी इस वक्त होगी, गुजर गई होगी, तो पीढ़ी दर पीढ़ी ये प्रण कैसे चलता रहा, थोड़ा सा हमें बताइए।
भैया, पीढ़ी दर पीढ़ी जो हमारे पूर्वज ने हमारे यहाँ पहले भी रही है। राजा दशरथ जी ने कहा था, जो हमारे पूर्वज थे उन्होंने ही कहा था, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन न चाहिए। हमारे हमारे जो ठाकुर बाबा गजराज ने जो कसम खाई थी, हम तो उनकी नवी पीढ़ी हैं, तो अगर वो कसम खा के गए हैं तो फिर हम लोग भी जो है उसी का आज तक निभाते चले आए हैं। उन्होंने कहा था कि Ram Mandir का जब तक उद्धार नहीं हो जाता है, तो उद्धार तो हमारा उसी दिन हो गया था जिस दिन माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने वो फैसला सुनाया था। और मोदी और योगी जी के जो है सहयोग से जो है हमारा जो है Ram Mandir बन के तैयार हो गया है। भगवान हमारे जो है बाईस तारीख को गर्भगृह में चले जाएंगे। हम लोगों को बहुत अपार खुशी है और होली दीपावली हम लोग जो है बाईस तारीख को एक साथ मनाएंगे।
कितनी परेशानी होती थी, चूंकि देखा जाए तो अगर हम क्षत्रियों की बात करें तो पगड़ी शान मानी जाती है। कहा जाता है कि शादी में भी आप लोग पगड़ी धारण नहीं करते थे, जूता, चूंकि हालांकि आप नए ज़माने के लड़के जूता तो पहनने लगे थे।
जी। नहीं, जूता नहीं, जूता क्या वही कपड़े का जूता वो पहने थे, लेकिन वो नहीं पहनते थे, चमड़े का जूता नहीं पहनते थे। कप, कपड़े का जूता नहीं, चमड़े का जूता नहीं पहनते थे। पगड़ी तो हम लोग एकदम त्यागी दिए थे, छाता भी त्याग दिए थे। यहाँ तक कि शादियों में जो हम लोगों को जो मंडप छाया जाता है, मंडप आज भी नहीं छाया, लेकिन अब छाया जाएगा।
अच्छा, सूर्यकुंड में पगड़ी पूजन का कार्यक्रम रखा गया है, तो कितने का, कितने गांव?
ये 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 इसलिए रखा गया है कि जो है हमारे पूर्वज ने यहीं यहीं से ही नब्बे हज़ार सूर्यवंश क्षत्रियों को लेकर के जब युद्ध लड़ने गए थे, यहीं से सूर्य भगवान के सामने हमारे कुल देवता हैं, हाँ यहीं सामने सब लोगों ने कसम, हमारे पूर्वज ने कसम खाई थी कि जब तक Ram Mandir को उद्धार नहीं करा लेंगे तब तक जो है हम जो है पगड़ी और जूता पनही सब जो है धारण नहीं करेंगे। तो हम लोग यहीं यहीं से हमारे पूर्वज ने कसम खाई थी, हम लोग यहीं से जो है आज उनकी प्रतिज्ञा पूरी हो गई है। यहीं से हम लोग जो है सूर्य भगवान का दर्शन कर करके अपने गजराज बाबा का नाम जयकारा लगाते हुए उनका और जो है हम लोग पगड़ी धारण करेंगे।
तो यहाँ से लेकर बस्ती तक जहाँ जहाँ Raghuwanshi rajput हैं, सभी गांवों में ये मैसेज पहुंचा दिया गया है कि आज से अब पगड़ी धारण करना है।
सभी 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 गाँव में, सभी गाँव में।
तो आज से मतलब उस परंपरा को खत्म कर दिया जाएगा कि पगड़ी धारण नहीं करना है,
बिल्कुल बिल्कुल सब जगह पहुँचा, सब जगह सबको सूचना है भैया, सबको सूचना है जी।
सबको सूचना। तो देखिए गांव के जो बड़े बुजुर्ग हैं वो भी इस पगड़ी पूजन के कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। और देखा जाए तो बेहद ये खास मौका है यहाँ के लोगों के लिए। सबसे पहले तस्वीर दिखा दूं जो पगड़ी लाई गई है। दरअसल बाकायदा यहाँ पर सूर्यकुंड में पहले पगड़ी पूजन किया जाएगा और इस पूजन के बाद जो यहाँ पर पगड़ी रखी गई है, सबसे पहले जो गांव के बड़े बुजुर्ग हैं वो इस पगड़ी को धारण करेंगे। और देखा जाए तो चूंकि तकरीबन 500 सालों के बाद वो शुभ घड़ी आई है, तो जाहिर सी बात है कि जो प्रण इनके पूर्वजों ने लिया था, चूंकि वो प्रण अब खत्म होने वाला है। और जाहिर सी बात है कि ना सिर्फ Ayodhya के जो Raghuwanshi rajput हैं, बल्कि जो बगल का जिला है बस्ती में भी कई गांव माने जाते हैं जहां पर इनके वंशज रहते हैं, तो वहां भी इस बात की सूचना पहुंचा दी गई है कि सूर्यकुंड में पगड़ी पूजन का कार्यक्रम संपन्न हो चुका है और अब जो Raghuwanshi rajput हैं Ayodhya और आसपास के जिलों के रहने वाले, वो पगड़ी धारण कर सकेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट सैफुल हसन के साथ अविनाश सिंह, न्यूज़ नेशन, Ayodhya.